Hello everyone, welcome back to English Rank channel. What about you, जिसको स्पोकन इंग्लिश में काफ़ी बोला जाता है और आज के लेसन में आप समझेंगे इस फ्रेज को कैसे अलग अलग सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं। सो फर्स्ट यूज़ है जिसका हिंदी में पूछने का मतलब होता है कि आप कैसे हो या आपकी क्या हालचाल है। एक कॉन्वर्सेशन है जो प्रिया और रिया के बीच में है। प्रिया कहती है hi Riya, how are you. Hello Riya, तुम कैसी हो। Then Riya said I am good, whataboutyou. मैं अच्छी हूँ प्रिया, तुम कैसी हो। Then Priya said oh I am good too, अरे मैं भी बढ़िया हूँ। इस बातचीत में whataboutyou का मीनिंग तुम कैसे हो या तुम्हारे क्या हालचाल निकल कर आता है। Now second use of whataboutyou, जिसमें हिंदी में पूछने का मतलब है आपके बारे में क्या। एक कॉन्वर्सेशन एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। Karan, hey Rahul, when are you going to submit the project report. Hello Rahul, तुम अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट कब जमा करा रहे हो। Rahul, I will submit it by the end of the day, whataboutyou. मैं इसे आज शाम तक जमा कर दूंगा, तुम कब जमा कराने वाले हो। Then Karan said oh my report is still not ready, maybe I will submit it it tomorrow. अरे मेरा रिपोर्ट अभी तक तैयार नहीं हुआ, मैं शायद उसे कल जमा कराऊंगा। इस एग्जाम्पल में जब करण राहुल से कोई सवाल पूछता है तो राहुल उस सवाल का जवाब देने के बाद ही वही सवाल दोबारा करण से पूछता है। तो इस कंडीशन में whataboutyou का यूज़ होता है, जिसमें हिंदी का पूछ, हिंदी में पूछने का मतलब है आपके बारे में क्या। Now let's understand the third use of whataboutyou, जिसमें हिंदी में पूछने का मतलब है तुम क्या कहते हो या तुम्हारा क्या ख्याल है। मतलब हम सामने वाले व्यक्ति से उसका व्यू जानना चाहते हैं, उसका ओपिनियन लेना चाहते हैं। एग्जाम्पल, पार्टी के बारे में क्या ख्याल है। हम सामने वाले व्यक्ति से पूछ रहे हैं कि पार्टी के बारे में आप क्या सोचते हैं, आपका क्या ख्याल है। सो इंग्लिश में सेंटेंस होगा what about a party. What about के बाद आपको उस चीज़ को मेंशन करना है जिसके बारे में आप सामने वाले व्यक्ति का ओपिनियन जानना चाहते हैं। यहाँ पे हम पार्टी के बारे में जानना चाहते हैं तो what about a party. One more example, ये वाला ड्रेस कैसा रहेगा। What about this dress. इस ड्रेस के बारे में आपका ओपिनियन क्या है, आप क्या व्यू रखते हैं। What about this dress. Now last and fourth use of whataboutyou, जिसमें हम सामने वाले किसी व्यक्ति से किसी और व्यक्ति या चीज़ के बारे में पूछते हैं कि उस चीज़ के बारे में क्या या उस व्यक्ति के बारे में क्या। एग्जाम्पल, उन पैसों का क्या जो मैंने तुम्हें दिए थे। यहाँ पे हम एक चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं कि उस चीज़ का क्या जो मैंने तुम्हें दिए थे।
So what about the money that I had given to you, पैसों का क्या, इसके लिए हमने यूज़ किया व्हाट अबाउट द मनी, उन पैसों का क्या। तुम्हारे वादों का क्या, what about your promises. So यहाँ पे whataboutyou का यूज़ किया गया है जब हम पूछते हैं उस चीज़ के बारे में या उस व्यक्ति के बारे में क्या। Now friends, this is the end of the video. I hope आपको आज का लेसन पसंद आया होगा। अगर लेसन पसंद आया है और यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। And don't forget to subscribe English Rank channel. Keep learning and thanks for watching.